समय समय पर विचारधारा बदलती रहती है। कभी वो भारतीय जनता पार्टी के सलाहकार हुआ करते थे, कभी ममता बनर्जी के सलाहकार हुए।
हम्म।
अगर वो कांग्रेस के तरफ काम करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से ये राष्ट्रहित में कदम होगा। अभी जो अभियान हमारे नेता राहुल गांधी जी सद्भावना का देश में चला रहे हैं, अगर उससे वो प्रभावित हैं और उससे प्रभावित होकर आते हैं तो स्वागत है।
नमस्कार, मेरा नाम प्रेम है और आप लाइव सिटी देख रहे हैं। 2024 का चुनाव बेहद ही करीब है। देखिए, Prashant Kishore आप सभी लोग जानते ही होंगे, कह रहे हैं कांग्रेस से भी विचारधारा कुछ ज़्यादा अलग नहीं है, मिलता जुलता है। बात करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस के कद्दावर नेता है, एमएलसी हैं Sameer Singh. कैसे देखते हैं इन बयानों को?
Prashant Kishore जी जगह जगह घूम करके जनता को जगाने का काम कर रहे हैं और बिहार में अगर स्वच्छ और स्वच्छ राजनीति
हम्म।
को लाने की बात अगर वो करते हैं तो वो करें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ सचमुच हैं तो फिर INDIA पर भी वो हमला बोलते हैं। तो कहीं न कहीं इससे यह स्पष्ट होता है कि उनका कोई राजनीतिक मंशा है, स्वार्थ है कि इन दिन इन दोनों के बीच में वो अपना स्थान ढूंढ रहे हैं।
नहीं, अब कह रहे हैं कांग्रेस के लोग सोचे विचारधारा तो मिल रही है।
नहीं नहीं, कांग्रेस विचारधारा देखिए, उनकी समय समय पर विचारधारा बदलती रहती है। कभी वो भारतीय जनता पार्टी के सलाहकार हुआ करते थे, कभी ममता बनर्जी के सलाहकार हुए, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश बाबू के सलाहकार हुए, हम लोगों के साथ भी जुड़े।
हम्म।
तो थोड़ा सा अस्थिर होकर वो काम नहीं कर रहे हैं। अगर वो दृढ़ निश्चय कर लें कि हमको इस विचारधारा पर चलना है, लेकिन जनता भी समझती है कि आज वो नीतीश बाबू के पक्ष में बोल रहे हैं, कल हो सकता है मोदी जी के पक्ष में बोलने लगेंगे। तो अगर वो दृढ़ निश्चय होकर के ये तय कर लें कि हमको इस रास्ते पर चलना है, तब उन पर लोगों को भरोसा होगा। अगर वो कांग्रेस के तरफ काम करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से ये राष्ट्रहित में कदम होगा कि जिस कांग्रेस ने आज़ादी की लड़ाई लड़ी, गांधी, नेहरू और सरदार पटेल के नेतृत्व में इस देश का विकास किया और उस पार्टी और उस संस्कार से वो जुड़ना चाहते हैं, उसके लिए काम करना चाहते हैं, तो एक अच्छी बात होगी। क्योंकि अभी देश का जो माहौल है, जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी और उसके नेताओं ने बिगाड़ रखा है, सामाजिक सद्भावना जिस तरह से बिगड़ रही है, तो ये हमारे देश की पहचान नहीं रही है।
Prashant Kishore आना चाहते हैं आप लोगों की पार्टी में, तो क्या स्वागत कीजिएगा? आप लोगों के साथ जुड़ना चाहते हैं तो
नहीं, हम हम हमारे पार्टी में जो भी लोग गांधी विचारधारा से प्रभावित होंगे, नेहरू जी की विचारधारा से प्रभावित होंगे और अभी जो अभियान हमारे नेता राहुल गांधी जी सद्भावना का देश में चला रहे हैं, अगर उससे वो प्रभावित हैं और उससे प्रभावित होकर आते हैं तो स्वागत है।
और कैसे मैनेज कीजिएगा? नीतीश कुमार के विरोध करके हटे हैं, फिर आ, आप भी उसी गठबंधन में हैं, नीतीश कुमार के साथ हैं, क्या रह पाएंगे सब लोग एक साथ?
देखिए, राजनीति में विरोध कोई अस्थाई नहीं होता है। दो दिन में विरोध और दो दिन में दोस्ती, ये आप रोज़ देख रहे हैं। इसलिए इस ये चर्चा का कोई मतलब नहीं है। नीतीश बाबू के वो सलाहकार रहे हैं, दोस्त रहे हैं, कल फिर दोस्ती हो जाए तो कौन सी बड़ी बात है। इसलिए ये सब तो चलता रहता है राजनीति में, इसलिए इसके, इसके तो कोई सवाल बनता ही नहीं है।
यानी कुछ भी हो सकता है।
कुछ भी राजनीति में कुछ भी संभव है।
तो चलिए, Sameer Singh थे, क्या कुछ जानकारी दे रहे थे वो आपने सुना है। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहे लाइव के साथ। धन्यवाद।